Hello and good morning all of you. Today we are going to learn subject Sanskrit class six. Okay, ये आपका परिशिष्ट विधि का है, प्रथमा भाग व्याकरण है, है ना। आपने हिंदी ग्रामर पढ़ा, इंग्लिश ग्रामर पढ़ा, इसी तरीके से संस्कृत में भी व्याकरण होते हैं, ग्रामर होते हैं। ओके, चलिए देखते हैं। वर्णमाला है इसमें। संस्कृत ध्वनियाँ। संस्कृत में वर्णमाला का एक क्रम है जिसे माहेश्वर सूत्र कहा जाता है। यह ध्वनि विज्ञान तथा ध्वनि विश्लेषण के आधार पर गठित सूत्रावली है जिसे पाणिनि ने चौदह सूत्रों में प्रस्तुत किया है। इनको प्रत्याहार सूत्र भी कहा जाता है। ठीक है, ये सूत्र क्या क्या है देखते हैं। अ, इ, उ, ण, री, ऋ, क, ए, ओ, ग, अंग, ऐ, औ, च, इस तरीके से जो है इनको चौदह सूत्रों में विभाजित किया गया है। ठीक है, वर्ण के प्रकार कितने हैं चलिए देखते हैं। मूलतः वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। ये आपने पहले भी पढ़ा है, है ना। वैदिक संस्कृत में कुल वर्ण या ध्वनियाँ तिरसठ मानी जाती हैं। कुछ विद्वानों ने ऋकार को प्लुत भी माना है। यदि ऋकार को प्लुत मान लिया जाए तब वर्णों की संख्या चौंसठ हो जाती है। इसके अनुसार इक्कीस स्वर, पच्चीस स्पर्श व्यंजन, चार अंतस्थ, चार यम, चार उष्म, दो जिह्वामूलीय, दो उपाधिमानीय, एक उपसर्ग और एक अनुस्वार है। ठीक है, स्वर देखिए कुल कितने हैं, इक्कीस। क्या क्या है ये देख लीजिए। व्यंजन कितने हैं, कुल पच्चीस। ठीक है, इसको आप पढ़िएगा। अंतस्थ कुल संख्या है आपके चार, यर अलावा ये आपने हिंदी में भी पढ़ा है। यम है आपका कुम, खुम, गुम, घुम, ये आप संस्कृत में पढ़ते हैं, हिंदी में नहीं है, है ना। उसमें व्यंजन आपने पढ़ा है स, श, श, ह, जिह्वा मूल्य क, ख, ये आप व्यंजन में पढ़ लेते हो, है ना। जिह्वा मूल्य करके अलग से नहीं दिया गया है। उपध्यमान उपाधमानीय ये दो हैं, प, फ, द्विस्पृष्ट कुल संख्या एक है, री, योग हो गए आपके तिरसठ प्लस री प्लस इज इक्वल हो गए आपके सिक्सटी फोर। ओके, चौंसठ हो गए। प्रत्याहार बनाने के नियम। अब प्रत्याहार कैसे बनाते हैं? प्रत्येक सूत्र का अंतिम हलंत वर्ण प्रत्याहार का अंतिम या उत्तर वर्ण होता है। इसी प्रकार प्रथम या आदि वर्ण हलंत से परे होता है। प्रत्येक प्रत्याहार में दो वर्ण, स्वर सहित या स्वर रहित, पूर्ण वर्ग तथा दूसरा हलंत वर्ण होते हैं। आदि वर्ण से अंतिम हलंत वर्ण तक के वर्णों को प्रत्याहार विच्छेदन कहते हैं। ठीक है, प्रत्याहार विच्छेदन किसे कहते हैं? आदि वर्ण से अंतिम हलंत वर्ण तक के वर्णों को प्रत्याहार विच्छेदन कहते हैं। स्मरण से आदि अंतिम वर्ण के बीच आने वाले हलंत वर्णों को प्रत्याहार विच्छेदन में नहीं लिखा जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि प्रत्याहार दो प्रकार के होते हैं। क है आपका मध्य में हलंत वर्ण न होने वाले प्रत्याहार और दूसरा है आपका मध्य में हलंत वर्ण होने पर उसकी गणना न किए जाने वाले प्रत्याहार। ठीक है, कुछ उदाहरण देखें यहाँ पे। मध्य में हलंत वर्ण होने पर उनकी गणना न किए जाने वाले प्रत्याहारों के उदाहरण क्या हैं? अक प्रत्याहार, एट प्रत्याहार, एड़, जय, घस, सल प्रत्याहार, ये सब जो हैं उसके विच्छेदन है। ठीक है, यहाँ पे मध्य में हलंत न होने वाले प्रत्याहार के भी उदाहरण यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, प्रत्याहारों का प्रयोग संधि, समास, रूप आदि के सूत्र की व्याख्या करने में किया जाता है। संस्कृत संख्या, संस्कृत भाषा में एक से चार तक की संख्याओं का प्रयोग तीनों लिंगों में अलग अलग होता है। पाठ्यक्रम के अनुसार यहाँ संख्याओं एक से बीस तक को दिया जा रहा है। आपका इस चैप्टर जो व्याकरण आप पढ़ रहे हो, इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप इसको मेमोराइज कर लोगे, ओके? Do memo, ये आपका यही होमवर्क है। एक द्वे त्रय चत्वारः पंच षट् सप्त अष्ट नौ दस एकादश द्वादश त्रयोदश चतुर्दश पंचदश षोडश सप्तदश अष्टादश एकोनविंशति और विंशति। ये आप एक से बीस तक की जो है गणना जो है याद कर लोगे, संख्या याद कर लोगे, ओके? कुछ परिभाषिक शब्दावली इसमें दिए गए हैं। पुरुष, संस्कृत में पुरुष कितने होते हैं? तीन होते हैं। तो प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। ये आपका ओरल में हो पूछा जा सकता है ना कि पुरुष कितने होते हैं संस्कृत में, तो आप क्या बताओगे? प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष, ठीक है। अब प्रथम पुरुष किसको बोलते हैं? फर्स्ट पर्सन। बात को कहने वाला जो होता है वो फर्स्ट पर्सन, जिससे कुछ कहा जाता है वो सेकंड पर्सन, और जिसके विषय में बात की जाती है वो थर्ड पर्सन, ओके। वचन कितने होते हैं? संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। हमने अभी तक एक वचन और बहुवचन पढ़ते आया है ना, संस्कृत में फिर एक और जुड़ जाता है द्विवचन। तो कितने होते हैं? तीन, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। जब किसी संज्ञा सर्वनाम के रूप में एक संख्या का बोध होता है तो एक वचन, जब दो संख्या का बोध होता है बोध होता है तो द्विवचन, और जब दो से अधिक संख्याओं का बोध होता है तो बहुवचन, ठीक है। लिंग है आपका थर्ड। लिंग कितने होते हैं? लिंग भी तीन प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग, ठीक है। जिसमें पुरुष जाति का बोध कराते हैं तो पुल्लिंग होता है, स्त्री जाति का बोध कराते हैं तो स्त्रीलिंग होता है, और जो शब्द न तो पुरुष जाति का बोध कराए और न स्त्री जाति का बोध कराए वो नपुंसकलिंग होते हैं। लकार कितने होते हैं आपके? लकार जो है आपके दस होते हैं। इस कक्षा में निम्न चार लकार होते हैं, ठीक है। लकार ऐसे क्या होते हैं? दस होते हैं, मगर आपको कितने पढ़ने हैं अभी? फोर ही पढ़ने हैं। लट लकार, लिट लकार, लंग लकार और विधि लिंग लकार। क्या क्या पढ़ने हैं? लट लकार, लिट लकार, लंग लकार और विधि लिंग लकार। तो लंग लट लकार जो है प्रेजेंट है, लिट लकार फर्स्ट फ्यूचर मोड है, लट लकार इम्परफेक्ट मोड है और विधि लिंग लकार जो है पोटेंशियल मोड है, ओके। तो इसे वर्तमान काल कहते हैं। लट लकार जो है क्या है? प्रेजेंट काल होता है हमारा। लिट लकार होता है वो फ्यूचर टेंस होता है। लंग लकार भूतकाल होता है, ठीक है। और विधि लिंग लकार किसे कहा जाता है? इस प्रकार के लकार का प्रयोग वाक्य में तब किया जाता है जब किया चाहिए या चाहिए में चाहिए जो है अर्थ में हो, ठीक है। कारक और विभक्ति देख लेते हैं। कारक और विभक्ति मैंने आपको आप हिंदी में भी पढ़े हैं, है ना। कारक चैप्टर जो है आपने कंप्लीट कर लिया है। तो इसमें भी कितने विभक्ति होते हैं? आठ विभक्ति होते हैं संबोधन को मिला के, प्रथमा, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन। कारक होते हैं कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अपादान और संबोधन, ठीक है। उनके चिन्ह क्या होते हैं? कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान को अपादान से, संबंध का के की अपादान में संबोधन है अरे भू। आप किसको ऐसे ही मेमोराइज करोगे, ठीक है। कैसे मेमोराइज करोगे? कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान को अपादान से, संबंध का के की अपादान में संबोधन है अरे भू, ठीक है।
ये आपको समझने के लिए है कि आप जो है कैसे बताओगे कि कौन सी विभक्ति में है, कौन से कारक में है, ठीक है। तो ये जब आपको ये याद रहेगा कि ने, को, ये सब चीज़ का चिन्ह जहाँ पे लगा रहेगा तो आपको समझ में आएगा कि ये कौन सी विभक्ति है। Is that okay? I hope so आपको ये पार्ट समझ में आ गया होगा। और आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें यही है कि आप इसमें एक से जो बीस तक जो मैंने संख्याएं बताई हैं आपको, ये आप मेमोराइज़ कर लोगे। और ये मध्यम पुरुष जो भी हैं आपके, हैं ना, वचन कितने हैं, लिंग कितने हैं, लकार कितने हैं, कारक विभक्ति कितने हैं, ये सब आप मेमोराइज़ करोगे। ओके, अभी के लिए थैंक यू।